दिल्ली में चुना आयोका भाजबा को छट्टा अन्राम ठागुल प्रविश वर्मा की नामिस्टाल प्रचारत की से खताने के दिये आदरेश के बस और आटोरिक्सा के बीच कोई भीश और चक्तर हासे ने मघले वालों की संत्यावी शप्रिक प्रविश पर जताया दो दोशी मुकेश की याजिका को सुप्रिब कोर्ट ने किया खारिज शीर्ज कोर्ट ने किया दखल देने से इंकार परवरी को बुदी है फासी बैडमिंटन किलारी साइना नहवाल में थामा बीजेटी का दामन वथामन की मोईशे प्रेज़ को गर बुदी ये दिजेटी मिशामिन और विधान सवा चुनाओ का सियासी पारा दिन पर दिन ऊपर की और ही चरता जा रहा है चुनाओी रण में नेताओं की विवादित बयानवाजी भी लगातार देखने को मिल रही है इसी पर संग्यान लेते हुए चुनाओ आयोग ने केंदीर राजमंतिय अनुराग ठाकूर और प्रविश वर्मा के खिलाफ कारवाई की है आचार संग्ता के दारन भड़काओ बयानवाजी का माबला सही पारे जाने के बाद चुनाओ आयोग ने इन दोनों नेताओं के नाम भाजपा की स्टार प्रचारक सूची से हटाने के आदेश दे दिये है चुनाओ आयोग का यन्यने भाजपा के लिए बड़ा छटका माना जा रहा है दोनों ही नेताओं के बयान सामने आने के बाद दिल्ली की सियासत गर्माई हुई थी दिल्ली में आयोजित भाजपा के कारेकर्म के दौरान केद्रे वित्र राज मंत्री अनुरात ठाकुर जब मंच पर भाशड़ देने पहुचे तो इस दौरान उन्होंने मौजूद कारेकरताओं से विवादित नारे लगवाए थे उन्होंने कारेकरताओं से देश के गद्दारों को गोली मारों सालों को किनारे लगवाई थे चुनाव आयोग ने इसे सही मानते हुए कारवाई की है वहीं दूसरी ओर चुनाव रचार के दौरान चड़े सियासी पारे के बीच भाजपा ने तप्रवेश शर्मा का शाहिन बाग में चल रहे प्रदशन को लेकर विवादेद बयान सामने आया था उन्होंने कहा था अगर दिल्ली में भाजपा की सरकार बन जाएगी तो एक घंटे में शहिन बाग को खाली करा दिया गएगा इसके अलावा उन्होंने सरकारी जमीन पर बनी मजडितों को भी हटाने की बात कही थी महाराष्ट के नासिक में मंगलवार को सरकारी बस और आटो रिक्सा के बीज भीशों टकर हुई इस हाथसे में अब तक 26 लोगों की जान जाने की खबर है हाथसे में 32 लोगों के घायल होने की भी खबर है इस हाथसे पर प्रसामंती नरेंद बोदी ने दुख जताया है रिपोर्ट के मुताब एक दोनों वहानों के बीच तकरिती भीशों टीकी और आटो रिक्सा के बीज पर आटो रिक्सा के बीज जोरदार भीड़न्द हो गई आटो रिक्सा दूर तक खसिटा चला गया यहाथसा मालेगाओ देवला रोज पर शाम चार बजे के आसपास हुआ है निर्भया केस के दोशी मुकेश की याच्चका को सुप्रीम कोड ने खालिच कर दिया है वहीं सीर्स कोड ने भी दखल देने से इंकार कर दिया है निर्भया केस के चारो दोशी को एक फरवरी को फासी होनी है फासी से बचने के लिए दोशी रोज नए हतकंड़े अपना रहे है सुनवाई की थी सुप्रीम कोड ने अपना फैसला सुना दिया है कोट ने मुकेश की याचिका को खारेच कर दिया है कोट ने कहा है कि राश्टपती ने जल्दबादी में फैसला नहीं लिया है शीश कोट ने ये कहा सभी रिकॉर्ड राश्टपती भवन में भेजे गए थे राश्टपती ने सभी जरूरी दसवेश देखकर फैसला लिया है सुप्रीम कोट ने कहा इसमें हमारे दखल की जरूरत नहीं है बता दे कि राश्टपती रामनात कोई ने 17 जनवरी को मुकेश की दाया याचिका ठुकरा दी थी इसके बाद बीत शनवर को मुकेश ने इसकी नयाइक समीक्षा की मांग करते हुए याचिका दायर कर दी थी इस बीच दोशी अक्षे कुमार्ट सिंग द्वारा भी फासी की सजा के फैसले के खिलाब क्रेटिव पेटीशन दायर कर दी गई थी गौर्दलब है कि इस फरवरी को सुबह छे बजे चारो दोशी को तिहार जेल में फासी देने का डेथ वारिन चारी हुआ है जस्टिस अशोग भूशन जस्टिस आर भानुमती और जस्टिस एएस बोपन्ना की बैंच द्वारा मंगलवार को मुकेश की याजिका पर सुनवाई की गई थी मिरभया केस के दोशी पवन, मुकेश, बिनय और अक्षे को फासी देने का डेथ वरिन दूसरी बार ज़ारी हुआ है डिल्ली की पतियाला हाउस कोट ने पहली बार जब डैथ वारेंट जारी किया था उस वक्त चारों दोशियों को 22 जन्वरी को सुबह 7 बड़े फांसी देने का कहा गया था लेकिन कानूनी उलजनों के बाद कोट को फांसी की तारिक आगे बढ़ाते हुए नया डेथ वारिन जारी करना पड़ा था इसमें एक फरवारी को फांसी दिया जाना तै है अपने शांदार खेल के प्रदसन से सब के दिलों पर राज करने वारी देश की स्टार बैटमिंटन खिराई साइना नहवाल खेल में धूम मचाने के बाद अब पॉलिटिक्स में पारी खेलने को तयार हैं साइना बीजेपी में शामिल हो गई है इस मौके पर उन्होंने कहा कि बीजेपी में शामिल होने की वज़ा है पीयम मोदी हैं जिन से उन्हें प्रेणा मिलती है साइना के साथ उनकी बड़ी बहन ने भी बीजेपी का दामन थाम लिया है बीजेपी में शामिल होने के बाद साइना ने कहा कि वे बीजेपी से जुरकर खुश हैं जो देश के लिए अच्छा काम कर रही हैं उन्होंने आगे कहा कि मोदी से उन्हें प्रेणा मिलती है उन्होंने कहा कि मोदी जो इतनी मेनत करते हैं उनके साथ काम करके उन्हें अच्छा लगेगा साइना ने कहा मोदी ने खेल को काफी बढ़ावा दिया है खेलो इंडिया शुरू करना उनका अच्छा काम है नेवाल नई दिल्ली में बीजेपी में शामिल हुई बीजेपी के राश्रे महासाचे अरुन सिंग ने उन्हें बीजेपी में जोइन करवाया इस मौके पर साइना की बेहन चंदरांशु नेवाल भी मौजूद थी उन्होंने भी बीजेपी का दामन ठाम लिया है साइना से पहले भी कई खिलाडी बीजेपी का दामन ठाम चुके हैं इनमें पूर्वी क्रिकेटर गौतम गंभीर, रेसलर, योगेश्वर, दत और बविता फोगाट जैसे बड़े चेरे हैं साइना महिला सिंगल रैंकिंग में 23 मई 2015 को वर्ल नंबर बन चुकी हैं वे इस मुकाम तक पहुचने वाली पहली भारतिये महिला बैडमिंटर खिलाणी हैं अच्छा लग रहा है मुझे आज के मैं एक ऐसी पार्टी जॉइन कर रही हूँ कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच में पेंडूलम की तरह घूमने वाले यह यू कहें कि दल बदलने से चर्चाव में बने रहने वाले महर से बीजेपी विधायक नायर्टिपाथी आजकल सीए के विरोध को लेकर काफी चर्चा में है नायर्टिपाथी ने दल तो नहीं बदला है मगर फिर भी अपनी पार्टी लाइन से हट कर सीए के विरोध में बयान दिया है तिपाथी का कहना है कि धर्म के नाम पर देश का बटवारा नहीं किया जाना चाहिए दल बदलू नेता की छाप रखने वाले जिन्होंने अपनी ही पार्टी को धोका दे कर कॉंग्रेस के पक्ष में क्रॉस वोटिंग की थी और चर्चा में आ गए थे हम बात मैयर विधायक नाराइन तिर पार्थी की कर रहे हैं फिलहार वे एक नई चर्चा क्या कह सकते हैं कि एक नई मुसीबत से पड़ गए हैं नाराइन तिर पार्थी ने एक ऐसा बयान दे डाला है जिससे सियासत गर्मा गई है अब समझने वाली बात ये है कि नाराइन तिर पार्थी ने दल बदल कर कॉंग्रेस का दामन तो नहीं थामा है फिर भी अपनी पार्थी के विरोध में आखिर बयान क्यों दिया है ये नारायन तिरपाथी का सुर्खियों में बने रहने का स्टंथ है या फिर वे किसी के हाथ की कटपुतली बन चुके हैं कोई उनसे ये सब बुलवा रहा है अब आपको सुनाते हैं कि नारायन तिरपाथी बोल क्या रहे हैं तिरपाठी कह रहे हैं कि धर्म के आधार पर देश को नहीं बाटना चाहिए तिरपाठी ने कहा या तो आप संविधान के साथ हैं या विरोध में हैं और यदि संविधान के हिसाब से नहीं चलना है तो फाल कर ठेक देना चाहिए मैं गाउं से आता हूँ और गाउं में आज आधार कार्ड नहीं बन रहे हैं तो बाकी कागज कहां से लाएंगे बसुदैब पुतुमकम की बात होती है उन्होंने कहा कि सिये कानून के कारण गाउं में ग्रह कलेज जैसी इस तिधी निर्मित हो गई है आज गाउं के लोग एक दूसरे की तरफ देख भी नहीं रहे हैं लेकिन धर्म के नाम बठवारा किया जा रहा है ये गलत है खेर जब उनसे ये जानना सहा कि आप पार्टी लाइन से हटकर वयान दे रहे हैं तो उस पर नारायंतिर पाठी ने कहा ये मेरे दिल की आवाज है मैं गाउं से हूँ और गाउं की जो तातकालिक परिस्थितिया देखा हूं उसकी आधार पर में बात कर रहा हूं सबसे पहली बात यह है कि या तो हम बाबा भीम राव अंबेटकर के सम्विधान का सम्मान करें उसका पालन करें या तो उसको फाड़ के फैंग दें बाबा भीम राव अंबेटकर के सम्विधान में यह बोला गया है कि धर्म निर्पेक छराष्ट में धर्म के आधार पर बटवारा संभव नहीं है इसके बाद भी कि यह बटवारा किया जा रहा है यह दो में से एक बात सिद्ध होती है तो आप समिधान के साथ है यह समिधान के खिलाप में दूसरी स्थितिया आज गाउं में आधार कार्ड बनवाने के लिए गाउं का गरीवाजी भटकता रहता सहर का गरीवाजी भटकता रहता जानकारी के अभाव में इतने पेपर कठा करके यह नागरित्ता के कागज बनवाना भी बड़ा संभव काम है आज हमारे देश में एक तरसे ग्रह कल्या की स्थितिया हो चुकी है एक दूसरे के तरह लोग देखना बंद कर दिये हैं हम गा में ग्रह कले हो जाएगा उस घर में उस प्रदेश में उस देश में सुक्सांती संभव नहीं है हमारे पसदव कुट्रुमकम की बात करते हैं हम लोग एक ता खंडता की बात करते हैं और धर्म के नाम पर बढ़वारा करेंगे यह देश नहीं चल पाएगा इसलिए यह मेर हाथसा ड्राइवर की लापरवाही की वज़े से हुआ है गई और बड़ा हाथसा होने से चल गया तकरीव चार बज़े घटना ही है तो हम लोग पीशे थे आगे से ड्राइवर बोड़ा था किसी ट्रक वाले मतलब कट मारा है इस चक्कर में वो काड़ी कंट्रोलिल में पलड़ गई ऐसा बोड़ रहा था चार लोग लगा पकि दो मरतक दिहारी मजदूर था बिल्डिंग का निर्माद करवा रहे ठेकेदार ने इसकी सूचना पुलिस को दी पुलिस ने मौके पर पहुँचकर शव का पंचनामा कर पोस्ट मार्टनम के लिए भिजवा दिया स्विंग रॉली मौरबा में नगर निगम की मीट मंडी के सामने बन रहे निर्माणा धीन कॉंपलेक्स के दुकान नमबर 24 में दिहारी मजदूर का शव मिलने से हर कम पमच गया ठेकेदार दोरान अन्फानन में इसकी जानकारी मौरबा पुलिस को दी गई गट्टा की जानकारी मिलते ही मौरबा बुलिस मौके पर पहुंची शव का पंजनामा कर शव को समाचम के ले भेज दिया ठेकेदार ने बताया कि मृतक उसके यहां मजदूरी का काम करता था उसका नाम विजयरावत निवासी दहुआ डोल थाना जियावन है विजयरावत अपने तीन साथी जोकी ग्राम, कोचिला, सीधी निवासी, जानी सिंग, महिंद्र, कुमार सिंग और बुदराज सिंग के साथ मिरमानाधिन कमरे में रहकर मिस्त्री का काम किया करता था उसे सुभा रानी सिंग ने फोन से सूचित किया जो म्रतक की प्रेमिका है, साथ रहकर मजदूरी का काम करती है कलराज शराब के नशे में विजयरावत का जगड़ा महिंद्र और बुदराज से हो गया था, जिसमें विजय को काफी चोटी आई थी पुलिस को घटना स्थल से विजय का शव मिला लेकिन मौके से रानी फरार हो गई, इस घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस अधिक शक अभीजीत रंजन के निर्देश पर मोरबा, निरिक शक नागेंदर प्रताप सिंग द्वारा संभावित तीनो आरोपियों की तल के पेटि कांटेक्टर यहां काम करते हैं, अपने दो अन्र साथी और एक महिला मित्र के सांथ रह देते, तो आद शूँआ हूं से महिला मित्र ने फोन करके बताया, कि उनके साथी बुद्धरा से और महेंग कुमार से इन लोगों ने कुमार मित्र करके उनके रहाए, तो पूरी तरी किसे सामने है, अपना कोई ले चुपी भी नहीं है, तो मैं गुद्धरार सिंग और महें कुमार सिंग इंके लिट्रों ने, इनके साथ मार की इसके साथ कोटे कुछाएं, इसका अरुपी गड़ों के हम तलास कर रहे हैं, तलास में टीम रवाना के लिए हैं, यह तो आईए आप, बोले ठीक अपने करके चलो दवाई कराओ, हम आते हैं, हम यहां आये, तब तलाको तलाला भर के, उसका मुद्धी आये, तो मॉबाईल स्विचा आप तलाला भर की है, इसके बाद ठाने के लिए थाने वाले आये, तो बोडी पड़ी गया थी, चोट वही तन पटी के है, फिर आल वक्त है, छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फिर हाजीर होंगे, आप देखते लिए इता हजीरूची प्रेक के बाद आपका स्वागत है, रुक करते हैं इंगली खबर की ओरूट 36 गड़ में भी कोरोना वाइरस का एक संदिख्ध मरीज बिला है, स्वास्तमंती टियस सिंग्डेव ने इसकी पुष्टी करते हुए कहा है कि इसमें चिंता करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है, सिर्फ मरीज को निगरानी में रखा गया है, चीन से यहां के लोगों का सीध रहने के लिए कहा है, सिंग्डेव ने कहा कि जो भी व्यक्ति चाइना जा रहे हैं, उन्हें सतरक रहने के लिए कहा जा रहा है, 36 गड़ में इस वाइरस का कोई प्रवाव नहीं है, स्वास्तमंती टियस सिंग्डेव ने कहा कि 36 गड़ में भी इस वाइरस का एक मामला संद पीरित महिला को अस्पताल में डॉक्टरों की निगरानी में रखा गया है। इसकी जानकारी भी स्वास्ते अमले को दे कर साथ धाली रखने को कहा गया है। भारत में केंदर सरकार की ओर से इस जानलेवा बिमारी को लेकर एडवाईज जारी कर दी गई है। 36 गर जैसे प्रदेश में इस वाईरस को लेकर चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। कोरोना वाईरस को लेकर 36 गर में भी एतिहात बरती जा रही है। स्वास्ते मंत्री टिये सिंग्डेव ने लोगों को सतरक रहने के लिए कहा है। सिंग्डेव ने कहा है कि जो भी व्यक्ति चाइना जा रहा है उन्हें सतरक रहने के लिए जरूरत है। 36 गर में इस वाईरल का कोई प्रभाव नहीं है। सिंग्डेव ने बताया कि राइपुर की एक महला चाइना से लोटी है। फिलहाल उन पर वाईरस का कोई प्रभाव नहीं है, जांच में पॉजिटिव नहीं पाया गया है। उनमें वाईरस के कोई लक्षर नहीं पाये गया है। उन्होंने कहा कि कोरोना वाइरस भी वर्ल फ्यू जैसा ही एक वाइरस है जो कि ज़नली जानवरों से इंसानों में आया है। तो कोई बड़ी चिन्ता की बात अभी नहीं है, केवल एhtयात बरतने के लिए कि कोई भी चाहे विदेशी हो बाहर से आए हो, चाहे देश के लोग किसी काम से गए हो, टुरिस्ट की रूप में गए हो, या विवसाय की रूप में गए हो गंगरेल बांध में नाव पलटने से बड़ा हासा हुआ जिसमें दो लड़कियों की जान चली गई दो लोग घार हो गए है और एक छोटी बच्चीला पता है यह हासा नाव का बिहार करते समय हुआ नाव में पानी भर गया था तेज हवाय चलने से नाव का संतुलन भिगड़ गया जिसे नाव पलट गई दमतरी के गंगरेल बांध में नाव का बिहार करते वक्त नाव पलटने से दो लोगों की मौत हो गई दो घायल हो गए जबकि एक छोटी बच्चीला पता है ये बेहत दर्दना घटना नारंटो इलाके से आए भाराल लोगों के साथ हुई ये लोग गंगरेल बांध के किनारे पहुचे और वहां रखी मचवारों की नाव लेकर जलबिहार करने लगे उसी वक्त हवाय तेज हो गई और नाव के अंदर पानी भरने लगा नाव में सवार लोग पानी निकाल कर फैक भी लगे जिससे नाव का संतुलन बिगड़ गया और नाव पलिट गई इस हाथसे में एक पांच वर्षिय बच्ची और एक सत्त्रा वर्षिय लड़की की डूबने से मौत हो गई जबकि एक तीन साल की बच्ची लापता है हाथसे में दो लोग खायल हैं जिनका इलाज चारामा के सरकारी अस्पताल में चल रहा है जबकि साथ दोग सही सलामत निकाल लिये गए हैं घटना की खबर लगते ही धंतरी के अकला डोंगरी ठाना की पुलिस रेस्क्यू में लगी हुई है और लापता वच्ची की तलाश लगातार जारी है कई किलो मीटर के विस्तार में फैले गंगरेल बांध के तटो पर बसे गाउं में मच्वारे रहते हैं और अकसर परेटक उनकी नावा को घुमने फिरने के लिए इस्तमाल करते हैं जो बेहत खतरनाक और रिस्की होता है यहाथ सब ही इसी तरह की लापरवाही का नतिया माना जा रहा है पुलिस ने अपनी तरफ से अपील की है कि लोग इस तरह का खतरा उठा कर अपनी और अपने परिवार की जान से ना खेले मृताक परिवार के एक युवक में जल्विहार का एक वीडियो टिक टॉक पर बनाया था जिसमें पूरा परिवार देखा दाफता है जिसे प्राप्त नहीं किया जा सका है और इसके अतरिक ते एक अन्य दो लोग जो है वो घायल है बिलासपूर में नावाली की स्कूली चात्रा के साथ दुराचार करने वाले मुख्य आरोपि सही 6 आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार किया है जिसमें इसे तीन नावाली के परोष में रहने वाले यूबक ने लड़की को कार से घर छोड़ने के बहाने अपने साथियों के साथ मिलकर घंडितवार रास को अंजाम दिया था बिलासपुर के सरकंडा ठानाच्षेतर में एगनावाली के स्कूली चातरा के साथ रेप के मामले में सभी छे आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है मुखे आरोपी के साथ तीन नावाले आरोपी भी गिरफतार किये गए हैं बताया जा रहा है कि गरतंतर दिवस के दिन इस्कूली छात्रा अपनी छोटी बेहन के साथ इस्कूल में होने वाले सांसकेतिक कारिक्रम को देख कर घर लोट रही थी। जब दोनों जब रापारा चौक पहुचे तो उनके पडोसी दीपक सिंग ने अपनी कार में लिफ्ट दे कर उसे घर छोलने की बात कही। जिसके बाद उसने ये बात किसी को नहीं बताने की दंकी दी और मौके से फरार हो गए। घर लोट कर पीडित छात्रा ने गटना की जानकरी अपने माता पिता और स्पहिली को दी परिजनों के साथ उसकी शिकाया थाने में की सरकंडा थाना ने पासको एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया है। बच्चियां कल्चरल प्रोग्राम देके वापस आ रही थी। रस्ते पे जो परचित थे उनके कुछ दीपक करके कारोपी है। उसने रस्ते पे रोका और कार पे था वो लिफ्ट देने के भाने हैं। बच्चियां बैड़ गई लिफ्ट कार पे उनको घुमाते हुए वो विर्गोना के सुंसानी लाके पे ले जहां पे आरोपी ने अन्य अपने साथियों को बुलाया। जब बच्ची वास्रूम बात्रूम गई थी उसी दरान एक आरोपी जो है वहां गया और दबाव बनाते हुए उसके उपर संबंद बनाने कोशिश की और गलत कार किया उसके साथ और दबाव बनाते हुए बेल्ट से मारा भी किसी को नहीं बताना है। बच्ची डर गई थी जब वापस उनको घर छोड़ा के आरोपी की दवारा तो घर पे पहले तो नहीं बताया अपनी सहली को बताया जिसके बाद परिजन आके ठाने को रिपोर्ट दर्ज करा है। अपने प्रेमी से कोड मेरीज करने वाली महिला ने पुलिस पर गंभीर आरोप लगाए है। माता पिता की शिकायत पर पुलिस ने उसके पती को बंद कर दिया है और उसे भी महिला आरक्षक दौरा फिड़वाया जा रहा है। महिला का कहना है सभी लोग मिलकर बयान बदलने का दवाव बना रहे हैं जबकि हम बालिग हैं और आपसी रजामंदी से हमने शादी की है। शबरपुर में एक नवे वाहिता ने पुलिस पार गंभीर आरोप लगाए हैं। विवायता निकिता विश्व कर्मा ने एडिशनल एसपी को शिकायती पत्र दिया जिसमें उसने आरोप लगाए हैं। कि उसने 25 तरिक को अपने प्रेमी के साथ कोट मैरिश की थी। जिस पर उसके मादा पिता ने सेवर लाइन ठाने में शिकायत दर्श करा दी थी। इस मामले को लेकर वो और उसके पती प्रिंस भटनागर ठाने गए थे। वहां उसके बयान लेने पर टियाए विनायक शुकलन के इशारे पर महिला आरक्षक ने उस पर बयान बदलने का दवा बनाया लेकि जब बयान बदलने से इंकार किया तो महिला आरक्षक ने उसे न करते आ रहे हैं हमेशे समार पीट करते आ रहे हैं पच्छेस तारिक को उन्होंने मेरे उपर एरोजीन का तेल डाल के मुझे मजान से मारनी की कोशिश की गला दबाया और मुझे अपने घर से निकाल दिया बोलते तुम जा और मेरे माता पिता ने दिनेश कुमार कारपेंटर पापा ने जाके रिपोर्ट कर दी सिविल लाइन थाने में वहां पर रिपोर्ट की उन्होंने और बोलते हैं कि कोट मेरे इस कर लिए तो यहां के बयान दो मेरे पती को मेरे चेट को देदिन बटनागर को कपड़े उतार के मार ती आई ने फुद कपड़े परवाए और उनके उपर जूटा मुकदमा 307 को मुकदमा दायर कर दिया कि उन्होंने बोली चलाइए जो घटना कर हुगा है प्रिंस बटनागर निकितरा फिश करमा दोनों वाले युवक युद्टियों ने शादी करी है कोट मैरेज करी ती पुलिस थाना सेविल लाइन दौरा उनको प्रिंस निकितरा प्रिंस के बड़े वाई देविन उनकी मा उनकी बाभी के साथ थाना परसर में बस सलूकी करी गई मारपीट करी गई और यह बताया गया कि इनके खलाव हमने एक आपरातिक मुकदमा दर्ज कर लिया गया है जब पूचा तो बताया निकितरा बताने पर बताये 307 का फरजी मुकदमा बनाये गया और उनको जेल बेज दिया गया है उनके उपर पच्छेस सत्ता इस आम सेक्ट भी लगा दिया गया है पूरा का पूरा मामला फरजी है जब जो निकितरा विश्करमा जिसने शाधी करी है उसने अपने ब्यान भी CSP आफिस में दे दिये नियाले में उसने अपने निकित भी दे रखे उट मेरिश का पत्ति भी ने दिखाय था बावजूद इसके जब कोई अता संभव सही नियाय नहीं दिया गया तो हम सब कायश समाच के लोगों ने आज पूलिस अजिक्शक के नाम ज्यापन सोपर कि इस पे नियाय महिला ने पुलिस वालों पर गंफीर आरूप लगा है और दोशी पुलिस वालों के खिलाफ कारवाई की मांग की है महिला अपने सस्राल वालों के साथ एस पी ऑफिस पहुची थी लेकिन महिला की शिकायत पुलिस वालों की खिलाफ होने के वजह से पुलिस के आलाधिकार इस मामले में कुछ भी बोलने से बच रहे हैं वहीं टी आई अपने पर लगे आरोपो को गलत बता रहे हैं इस शांतिपूर तरीके से तिरंगा यात्रा निकाल का सी एक समर्थन किया। तिरंगा यात्रा में बड़ी संख्या में आरेसेस और भाजपा के समर्थक सामिल हुए है। इस मौके पर अखिल भार्थी विधार्दी परिशत की पोरिमा सिंग, विक्रम सिंग सहिद, RSS और भाजपा के कारेकरता बड़ी संख्या में, CA के समर्थन में रैली में मौजूद रहे। लोगों ने इस शांतिपूर्ड रैली का जगा जगा स्वागत किया और इस रैली की सरहाना भी की। रिवा में समाच से भी रिया लवलेश रजक को युवा एक्ता परिशत महिलाई का संदक्षक बनाया गया है। रिया महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करते हुए उनको समाच से जोडने का कारे करेंगी। इस दोरान युवा एक्ता परिषद के युवा व ने रिया को महिला एक्ता परिषद युवा आज़ के संस्थापक सदस्यों की आवश्चक बैठक के उपरान फिल्म प्रिडूसर वीया लवलेश रजक की समाज के प्रती सक्रिता को देखते हुए उन्हे सर्मसमती से युवा एक्ता परिशद महिला एकाई का संदक्षक निउक्त किया गया रिया मदवर्देश, छतिसगर और दिल्ली की प्रभारी बनाई गई जो सभी प्रदेशों के संगठन मजबूत करने और महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करने हेटू उनके समाथ से जोडने का कारिकरेंगी इस दोरान युवा एक्ता परिशद के युवाओं ने रिया को महिला एकाई का संदक्षक बनाई जाने पर बधाई का कारिकरम रखा जिसमें युवाओं ने युवा एक्टा परिशत के संस्तापक स्वर्गे सचिन दिवेदी को नवन करते हुए विनर्म शंधान्चली दी कारिकर में आए अथिती गणोवा युवा ने अपने शब्दों के माध्यम से विया को संरक्षक बनने की बधाईव शुबकामना दे जिसमें मुख्य रूप से वरिष्ट समासेवी राज बिहारी रजक युवा एक्टा परिशत के संरक्षक पंडित सचिन श्यर्मा के साथ क वर्जन्दल के कारिकरता मौजूद रहे हमारे पापा जी जो हमारे साथ बैठे हैं उनकी वज़े से आगर वो एक में को बहु समझ की घर में रखते तो शायद में आप इना खड़ी होती होती उन्होंने मेरे को बेटी जैसा प्यार दिया और अपने बेटे के बराबर मेर हैं कि उन्होंने मेरे को हर कदम हर एक चीज में सब्सक्राइब किया अब देश प्रताप सिंग विश्ट्र विधियाला का आठवा दिक्षान समारो संपन्न हुआ समारो में मद्व देश के राजपाल लाल जी टंडन उपस्ति रहे देशवक्ति और भक्ति में गीतों के सा प्रदेश के महा महीम राजपाल लाल जी टंडन तथा प्रदेश कैबिनेट के उच्च शिक्षा मंत्री जीतु पटवारी ने आज रीवा के अवधेश प्रताप सिंग विश्व विध्याले में आठवे दीख्षांत समहरों में शिरकत किया राजपाल ने बहत्तर उपाधी धारकों को गोल मैडल प्रदान किया पीएचडी धारकों को मैडल प्रदान कर दॉक्टर के उपाधी से प्रुस्प्रत किया इस बीच विश्व विध्याले परिसर में रंगारंग कारिकरम का आईजन किया गया जिसमें चात्राओं ने गीतो क्याबनेट के उच्छ शिक्षा मंत्री जीतु पच्वारी ने कहा कि मदर प्रदेश को बेहतर शिक्षा युक्त प्रदेश बनाने की कोशिश में सरकार जुकी हुई है तथा हरे भरे कैंपस युक्त महाविध्याले बनाए जाएंगे वही महामहिम राजपाल लाल जी टंड दिया इसी तरहां विध्याद्यों को एक्चित होकर काम्यादी के लिए प्रयासरत होना चाहिए बातकाहों की संख्यात कमपुर। सारे देश को ये चित्ता हुई कि अगर ये हल तरही तो कल क्या होगा उसी समय इस देश में वेत्ती ने आराद उठाई जो समान ने उसी रूप में सुका चलिया बेटी पढ़ाओ बेटी पचाओ अब इससे जवाबा इसकी सफ़ताओं क्या हो सकती है पारवी से पास करते हुए बेटे और बेटियां साले जुप सिक्षा लेने में देश में हम निजले स्थान पर आते हैं और देश के जिया है रेशियों के पास सार के हम स्केल पर आजाएं यह हमारे लिए एक चुरोती इसमें हमने बेटियों की सिख्षा इस साल से मुफ्त करने का हमारा प्रयास है हमने एडिमिशन बेटियों के मुफ्त की है क्योंकि बेटियों को उस सिख्षा लाना आज जरूर्ट बेटियों जिसनी जादा हमारी बेटियां थे उनके लिए भी तालिया मांगता है यह सदा है इस बुलेटिन में फिलाल इतना ही आप देखते रहिए दखल नीज दखल आपके हक में संगीत चीस्वद लहरियों से संज्कृत एक टाने बाने ताख चंबल के बिढ़ों से नकसलवादियों के गर ता जोपडी से मेहलो था ठेलों से मेलो तक, पक्दंडियों से सड़कों तक, गाउं से शेहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राज़्टीती से कूट मीती तक, दखन न्यूज, आपके हद तक आप देख रहे हैं दखन न्यूज